हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब? मैं हिमांशु स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने चैनल COMIC WORLD पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं तिरंगा सीरीज की कॉमिक्स अब मरेंगे सबका दूसरा और अंतिम भाग। पता नहीं उसकी संभावनाएं ठीक नहीं होती थी या उसकी किस्मत ही खराब थी कि उसकी अधिकतर मौसम संबंधी भविष्यवाणियां ठीक नहीं होती थी, जबकि उसे अपनी भविष्यवाणियों पर बहुत भरोसा होता था। इसलिए वह कभी तो बारिश की संभावना से धूप में ही छाता ले आता और कभी मूसलाधार बारिश में भीगता आता। इस विभाग का हर कर्मचारी उसकी जमकर खिल्ली उड़ाया करता था। अपने अपमान पर वह खून का घूंट पीकर रह जाता, लेकिन अपने दुबले पतले शरीर के कारण किसी को कुछ नहीं कह पाता। दिन पर दिन उसके प्रति हम सबका व्यवहार उपहासपूर्ण होता चला गया और वह सहता रहा, लेकिन कब तक सहता। आखिर उसके सब्र का बांध टूट गया, जिसकी चपेट में आया हमारे विभाग का director of chief Rajat Sharma. चटाक! उसने सारे स्टाफ के सामने रजत शर्मा के गाल पर एक तमाचा चढ़ दिया। हम सभी स्तब्ध रह गए। उसके बाद हमने उसकी खिल्ली उड़ाना बंद कर दिया। हमने समझा था कि मामला खत्म हो गया, लेकिन हमारी नजर में जो मामला खत्म हो गया था उसकी आग रजत शर्मा की नजरों में भी, नजरों में अभी भी मौजूद थी। उसने सारे स्टाफ के सामने मेरी बेइज्जती की है, मैं उसे छोड़ूंगा नहीं। बलदेव से बदला लेने के लिए शर्मा मौका ढूंढ रहा था, जो उसे जल्द ही मिला। उस तूफानी रात को तूफान और बारिश की वजह से ऊपर लगे सैटेलाइट एंटीना में कोई गड़बड़ी हो गई, जाकर देखो क्या हुआ है। ठीक है, ऑफिस के बॉस का आदेश था जिसे पूरा करने बलदेव उस तूफानी मौसम में भी इमारत की छत पर मौजूद एंटीना की गड़बड़ देखने वहीं जा पहुंचा। कहाँ जानता था कि नीचे रजत शर्मा ने उसे मौत देने की पूरी तैयारी कर रखी है। ये, ये आप क्या कर रहे हैं सर? एंटीना पर बलदेव मौजूद है, इस लीवर को खींचते ही एंटीना में करंट चालू हो जाएगा। मैं जानता हूं मिस मीनू, तभी तो मैं इस लीवर को चालू कर रहा हूं, क्योंकि मैं चाहता हूं कि इस लीवर को खींचते ही एंटीना में तेज करंट दौड़े, खट, और ऊपर एंटीना पर मौजूद बलदेव राज जलकर राख हो जाए। आ, आ! उस दिन जरूर बलदेव के, बलदेव राज के कंठ से वातावरण को हिला देने वाली चीख गूंजी होगी, लेकिन तेजी से चलती तूफानी हवाएं, मूसलाधार होती बारिश और कड़कती बिजलियों के शोर में उसकी चीखें दबकर रह गईं। कोई ना सुन पाया उसकी चीखों और कोई ना जान पाया कि बलदेव राज के साथ क्या हुआ। शर्मा के साथ साथ मैं भी समझ रही थी कि वह सचमुच जलकर राख हो गया होगा, लेकिन पता नहीं कैसे जिंदा बच गया वह और कैसे बन गया बेमौसम। इतनी बड़ी दुर्घटना के बाद भी मेरी किस्मत में मरना नहीं लिखा था, तो मैं मरता कैसे? अत्यधिक हाई वोल्टेज के करंट ने मुझे मारने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी, लेकिन ऐसा हो पाता इससे पहले ही आकाश से एंटीना पर बिजली आ गिरी। उस दिन उस, उस बिजली ने जहां एंटीना को तहस नहस किया, वहीं मुझे उठाकर दूर फेंक दिया। कड़ाक! चमत्कार से कम नहीं था मेरा बचना, लेकिन मेरे लिए वह जिंदगी मौत से बढ़कर थी और उसकी जिम्मेदारी थी और उसकी जिम्मेदार थी मेरी खिल्ली उड़ाने वाली सारी दुनिया, जिस जिनसे अपना बदला लेने के लिए मैंने मौसम संबंधी कई यंत्रों को ईजाद किया और उसके बल पर बन बैठा बेमौसम। हम चाहते हैं तुम हमारे साथ काम करो, इसलिए हमने तुम्हें बेहोश करके यहाँ उठवा लिया। मेरी मर्जी के बिना कोई भी मुझसे अपना काम नहीं करा सकता।
ऐसी कोशिश करने वाले, ऐसी कोशिश करने वाला गर्मी से तड़प तड़प कर मरता है। बेमौसम ने अपना अलाव जलवा दिखाया तो तड़प उठे सभी। उफ, गर्मी! तब चीख पड़ा अंडरवर्ल्ड डॉन, ठहरो बेमौसम, हम तुमसे तुम्हारी मर्ज़ी के बिना कुछ नहीं करवाना चाहते। गर्मी कम करो और मेरी बात ठंडे दिमाग से सुनो। मुस्कुराते हुए बेमौसम ने अपनी गर्मी का कहर कम किया तो डॉन ने कहना शुरू किया, जो का जो ताकत तुम्हारे पास है उसके बल पर तुम अपना बदला एक ही दिन में पूरा कर सकते हो। उसके बाद क्या करोगे? उसके बाद लूटूँगा, सारी दुनिया को लूटूँगा। लेकिन तुम एक बार में कितना पैसा उठा पाओगे? एक सूटकेस, दो सूटकेस? लेकिन मेरे पास एक ऐसा प्लान है कि तुम एक बार में सिर्फ़ अपने एक हाथ में बीस करोड़ रुपए उठा सकते हो। बोलो, मेरा प्लान सुनना चाहते हो? तुरंत ही लालच के डोरे बेमौसम की आँखों में नज़र आने लगे। मैं समझता हूँ तुम्हारा प्लान सुनने में कोई बुराई नहीं है। गुड। फिर डॉन ने अपना प्लान धीरे धीरे बेमौसम को समझाना शुरू कर दिया और यह इस बात का घोतक था कि शहर में घटने वाला था कोई बड़ा अपराध, जिसका पूर्वाभास वतन के इस रखवाले को भी हो गया था। सारी दुनिया को अपराधी समझने वाला बेमौसम अपने सीने में धधकती बदले की आग को दबाए नहीं रख सकता। वह चुपचाप नहीं बैठेगा। वह जल्दी ही कोई हंगामा की वारदात करने की फिराक में होगा। इसलिए मेरी यह पूरी कोशिश रहनी चाहिए कि शहर का लगभग हर हिस्सा मेरी नज़रों में रहे। पूरे शहर की निगरानी के लिए तिरंगा अपनी तरफ़ से पूरा प्रयास कर रहा था, लेकिन इतने बड़े शहर में एक इंसान का हर जगह मौजूद रह पाना कहाँ संभव था? और यह सड़क ऐसी ही जगह में आती है। ध्यान से देख लो बेमौसम, सामने से जो बंद वैगन हमारी तरफ़ आ रही है उसमें बीस करोड़ के हीरे रखे हुए हैं। हम उन्हीं हीरो को लूटना चाहते हैं। लेकिन यह काम इतना आसान नहीं है, क्योंकि आसान आसान नहीं है उस वॉल्ट रूपी वैगन को खोलना। दो दो फुट मोटी लोहे की चादरों से दीवारें बनी हुई हैं उसकी। उसका दरवाज़ा किसी गुप्त कोड द्वारा ही खोला जा सकता है, और वो कोड या तो बैंक वालों को मालूम है या फिर वैगन के अंदर हीरो के पास हथियारबंद सुरक्षा सुरक्षा कर्मियों के मौजूद हीरो के मालिक को। बैंक वाले वैगन को खोलने यहाँ नहीं आ सकते और अंदर मौजूद मालिक किसी भी दशा में उसे खोलेगा नहीं। लेकिन मुझे विश्वास है कि तुम्हारे सहयोग से हम इस वैगन में रखे हीरो को आसानी से लूट सकते हैं। तुम्हारा विश्वास टूटेगा नहीं, लाख सुरक्षित सही वह वैगन, लेकिन उसका दरवाज़ा खुलेगा, हर हाल में खुलेगा। बेमौसम के हाथ में थमा यंत्र एक झटके से सीधा हुआ। इसी के साथ वहाँ बड़ी गर्मी वैगन के चारों टायरों को पिघलाती चली गई। दूसरे ही क्षण बेमौसम के हाथ से निकली गर्म तरंगें इस्पात की दीवारों से टकराई। सर! और वैगन के अंदर का मौसम तेज़ी से गर्म होने लगा। उफ, ये गर्मी गर्मी तो और भी ज़्यादा बढ़ रही है। कुछ पलों में ही वैगन में मौजूद व्यक्तियों के लिए असहनीय हो गई गर्मी। उफ, वैगन का दरवाज़ा खोलिए सेठ जी, वरना ये गर्मी हमें यहाँ मार डालेगी। आह आह, मैं भी अब एक पल भी इस वातावरण में नहीं रह सकता। मैं दरवाज़ा खोलता हूँ। सेठ के हाथ एक तरफ़ मौजूद डैशबोर्ड के बटनों पर नाच उठे।
और एक क्षण बाद ही हल्की सी आवाज़ के साथ खुलता चला गया वैगन का दरवाज़ा। लेकिन गर्मी से परेशान कोई भी राहत की सांस नहीं ले पाया। क्योंकि तभी वहाँ फैली गैस ने किसी को भी अपने पैरों पर खड़ा नहीं रहने दिया। बीस करोड़ के हीरो के रखवाले बेहोश होकर गिर चुके थे और आ पहुँचे थे उन्हें लूटने वाले। अब बीस करोड़ रुपए के हीरे तुम्हारे पास हैं, संभालो इन्हें। हीरे फिर संभालना पहले जरा संभालो ये घूसे, ये लात, था था। वार मत करो प्यारों, सिर्फ़ वार खाओ। थाक। शहर के चप्पे चप्पे पर तुम्हें ढूँढने की मेहनत, तुम्हें ढूँढने की मैंने जो मेहनत की वह रंग लाई। अब तुम अपना इरादा बताओ, सीधे सीधे आत्मसमर्पण करते हो या तुम्हें भी इनकी तरह लमलेट करूँ? मेरा इरादा जानना चाहता है तिरंगा तो सुन। तुझे जलाकर राख कर देने का इरादा रखता हूँ मैं। बेमौसम के यंत्र से निकली अत्यधिक गर्मी ने वैगन के डीजल टैंक के परखच्चे उड़ा दिए। आना आग तिरंगा के दामन तक भी जा पहुँची, लेकिन अपने अस्तित्व को कहाँ खाक होने देता वह देशभक्त, सॉरी राख होने देता वह देशभक्त। नहीं बनी अभी ऐसी आग जो तिरंगा को जला सके, नहीं पैदा हुआ ऐसा जालिम जो चिराग देशभक्त को देशभक्ति का बुझा सके। इधर तिरंगा अपनी आग बुझाने में व्यस्त हुआ, उधर और उधर और इधर बेमौसम अपनी वैन की तरफ़ भाग खड़ा हुआ। दौड़ता अच्छा है तू, लेकिन आज तू बचकर कहीं नहीं जा सकता, क्योंकि मेरी ये ढाल तेरा शिकार करने आ रही है। बड़े ही खास अंदाज से उछलता है तू अपनी ढाल, उछालता है तू अपनी ढाल जो अपना शिकार करके वापस तुझ तक पहुँच जाती है, लेकिन ना आज ये अपना शिकार कर पाएगी और ना वापस तेरे हाथ में ठहर पाएगी। ढाल वापस लौटी। तिरंगा ने उसे पकड़ा, लेकिन दूसरे ही पल छोड़ देना पड़ा, क्योंकि बेमौसम के यंत्र से निकली तरंगों ने उसे दहकाकर लाल अंगारा बना दिया था। उफ, ढाल तो बेहद गर्म है, इसे हाथ लगाना अपनी शामत बुलाना है, लेकिन अगर मैंने इसे नहीं उठाया तो अपनी बहन को यहाँ से भगा चुका बेमौसम पल भर पल भर बाद ही मेरी आँखों से ओझल हो जाएगा। मैं ढाल को ज़रूर उठाऊँगा। अपने तिरंगे लवादे से मैं इस दहकती ढाल को उठाकर फेंक सकता हूँ, लेकिन तिरंगे पर जरा भी आंच ना आए, इसके लिए मुझे दो सेकंड में ही ढाल उठाकर फेंक देनी होगी, क्योंकि दो सेकंड तक तपता हुआ लाल अंगारा भी किसी चीज़ पर अपना प्रभाव नहीं छोड़ता। दो सेकंड से पहले ही ढाल उठाकर फेंक चुका था वह छलावा। अगले ही क्षण ठीक अपने निशाने पर जा लगी ढाल। वैन सड़क पर लड़खड़ाई और एक झटके से रुक गई। इसी के साथ नाक की तरफ़ पुकारता वैगन से बाहर निकला बेमौसम। मैं यहाँ से भागकर तेरी ज़िंदगी मुझ तुझे दान दान में देकर जा रहा था तिरंगा, लेकिन तुझे शायद मेरे हाथों मरने का शौक है। ले मेरे, मैं तेरे शौक को पूरा किए देता हूँ इस बिजली फेंकने वाले यंत्र की मदद से। उफ, बेहद घातक घातक यंत्र थाम रखा है इसने हाथों में। अगर उससे निकलती बिजली मुझ पर गिर गई तो कड़कड़ाम मेरे पर खच्चे उड़ जाएँगे। उफ, कड़कड़ाक। बिजली के बिजली से बचने के प्रयास में पानी के उस टैंकर के ठीक नीचे जा गिरा था तिरंगा, जो अगले ही पल बेमौसम द्वारा छोड़ी बिजली का निशाना बना। कड़ाक!
टैंकर में एक बड़ा छेद हुआ और पानी की एक मोटी धार टैंकर से छूट पड़ी, जिसने अगले ही पल तिरंगा को अपनी चपेट में ले लिया। ओह, तेरे ऊपर गिरते पानी ने तुझे, मुझे एक सुझाव दिया है। बिजली के झटके से मारने के बजाय तुझे बर्फ़ में जमाकर मारा जाए, जिससे तुझे प्रिजर्व करके अजायब घर में रखा जा सके। एक पल में ही तिरंगा के आसपास का मौसम बेहद तेज़ी से ठंडा होने लगा और दूसरे ही पल तिरंगा बर्फ़ का पुतला बना नज़र आने लगा। ठंड की अधिकता से टैंकर से गिरता पानी मेरे आसपास बेहद सख्त बर्फ़ के रूप में जमा हो गया है। उफ, बर्फ़ की इसी समाधि में तेरी ज़िंदगी दफन होकर रह जाएगी तिरंगा। लेकिन मुझे अफसोस है कि मैं तुझे तड़पता मरता नहीं देख सकता। इसी के साथ मौसम फिर से सामान्य हो गया और टैंकर से गिरता पानी फिर सामान्य रूप से गिरने लगा। क्योंकि मुझे अपनी मशीनें और बीस करोड़ के हीरे किसी दूसरे वाहन में रखकर यहाँ से भागने की तैयारी करनी है। वहाँ से हटकर बेमौसम तुरंत ही अपनी वैन की तरफ़ लपका। इसी के साथ बेमौसम फिर सामान्य हो गया और टैंकर से गिरता पानी फिर सामान्य रूप से गिरने लगा। इसी बात ने तिरंगा को बच निकलने का रास्ता सुझा दिया। ठंड कम हो जाने के कारण टैंकर से मेरे बर्फीले शरीर पर गिरते पानी का तापमान बर्फ़ से अधिक है, इसलिए पानी तेज़ी से बर्फ़ को पिघलाता जा रहा है। उम्मीद है कि कुछ ही पलों में पानी की वजह से मुझे बर्फ़ की इस कैद से छुटकारा मिल जाएगा। अच्छा है, गाड़ी बदलने में व्यस्त बेमौसम का ध्यान मेरी तरफ़ नहीं है, वरना वह फिर मेरे लिए कोई मुसीबत खड़ी कर सकता है। था, और मैं तो भगवान से यही प्रार्थना करूँगा कि तब तक उसकी नज़र मुझ पर ना पड़े जब तक मैं इस कैद से आज़ाद ना हो जाऊँ, जब तक मैं इस कैद से ना हो जाऊँ आज़ाद। अब बाकी के शरीर को आज़ाद होने का इंतज़ार करने की ज़रूरत नहीं थी। इतना ही काफ़ी था, इतना ही काफ़ी था तिरंगा को लहराने और अपना वार कर देने के लिए। आज तक अपने यंत्रों से तूने सिर्फ़ बर्फ़ बनाई होगी, उसकी मार नहीं खाई होगी। ले आज खा, थाक, जी भर कर खा, थाक थाक धम। तिरंगा के विद्युत की तेज़ी से चलते हाथों ने बेमौसम को संभलने का कोई भी अवसर नहीं दिया। तिरंगा के हाथ तो तभी रुके जब उन्होंने बेमौसम के होश छीन लिए। प्यों प्यों, तभी वातावरण पुलिस के सायरनों की आवाज़ से गूंज उठा। इसी के साथ खत्म हुआ वतन के रखवाले का काम। कानून को लेकर हाथ में जो भरते हैं अपराध का दम, ऐसे शैतानों का जेल में गुजरता है हर मौसम। समाप्त। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं तिरंगा की अगली कॉमिक्स कातिल आंखें में। तब तक के लिए धन्यवाद।